फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो में हम लोग indian history के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर अप करेंगे। ये जो हमारा पूरा टारगेट है 5000 क्वेश्चंस का है, यानी कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके इस सीरीज के माध्यम से कवर अप हो जाएंगे। 2024 का उत्तर प्रदेश पीसीएस का एग्जाम हो या फिर आपका जो समीक्षा अधिकारी का एग्जाम होगा इस साल के अंत तक, या फिर हम बीईओ की बात करें तो इन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये सीरीज बेहद इंपॉर्टेंट है। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। आगे बढ़ें इससे पहले बस इतना कहूंगा कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए तो तुरंत आप चैनल सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल के आइकन को जरूर प्रेस करिए। इसके अलावा जो भी वीडियोस चैनल पर आए कंप्लीट देखा करिए। कोई भी आपका सजेशन हो, कोई भी फीडबैक हो इन वीडियोस के बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ताकि अगर कोई इंप्रूवमेंट करना हो तो उस पर काम किया जा सके। सो आइए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को।
स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि उस देवस्थान का नाम बतलाइए जिसमें मुख्य देवता अन्य तीन देवताओं से भिन्न है। अब ये क्या अमरनाथ है, जगन्नाथ है, केदारनाथ है या फिर ये विश्वनाथ है? तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? ऑप्शन बी जगन्नाथ, क्योंकि ये जो जगन्नाथ मंदिर है ये भगवान विष्णु का मंदिर है, जबकि अन्य तीन जो हैं ये भगवान विष्णु के नहीं हैं, ये आपके शिव जी के मंदिर हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अब इसमें एक तरफ आपको ये राइटर्स दिए हुए हैं और एक तरफ बुक्स दी हुई हैं जो इनके द्वारा लिखी गई हैं। सबसे पहले हम बात करें Larry Collins and Dominic Lapierre की। इनके द्वारा जो बुक लिखी गई ये फ्रीडम एट मिडनाइट है, ये एकदम सही यहाँ पर मिलन है। नेक्स्ट बात करें दुर्गा दास की, तो दुर्गा दास ने India from Curzon to Nehru and after ये लिखी है, ये भी यहाँ पर सही है। बट थर्ड वन की बात करें, ये जो के के अजीज़ के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है कि the man who divided India, ये इनके द्वारा लिखी गई है, ये यहाँ पर गलत है क्योंकि ये लिखी गई है रफ़ीक ज़कारिया के द्वारा, ठीक है, ना कि के के अजीज़। तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये किसके द्वारा लिखी गई है, रफ़ीक ज़कारिया के द्वारा, ठीक है। ये जो बुक है the man who divided India, ये रफ़ीक ज़कारिया ने लिखी है। इसके बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बात करें, इन्होंने लिखी थी आपकी इंडिया विंस फ्रीडम, ये यहाँ पर करेक्ट मैच है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूं और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास नहीं है। ये जो स्टेटमेंट है ये किससे रिलेटेड है? नरेंद्र देव से या फिर अच्युत पटवर्धन से या फिर जयप्रकाश नारायण या फिर आपका जवाहरलाल नेहरू। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू का ये स्टेटमेंट है कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूं और मुझे राजाओं और राजकुमारों में विश्वास। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसे भारत में साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया है? पंडित नेहरू को, आचार्य नरेंद्र देव को, एम आर मसानी को या फिर अशोक मेहता को। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें कि ये जो आपका साम्यवाद का उच्चतम पुजारी है, ये बात कहाँ से पता चली? देखिए यहाँ पर, अ, जो हम, अ, उस समय गुलाम थे और अंग्रेजों का टाइम चल रहा था, तो यूनाइटेड प्रोविंस था यानी कि संयुक्त प्रांत। अब इस संयुक्त प्रांत में जो प्र-, उनका प्रचार विभाग था उसने एक पर्चा छपवाया था, और पर्चा था आपका कम्युनिस्टिक लाइक्स एंड डिसलाइक्स, ठीक है, कम्युनिस्टिक लाइक्स एंड डिसलाइक्स, ये एक पर्चा छपवाया और इस पर्चे में ही पंडित नेहरू को क्या बोला गया, साम्यवाद का उच्चतम पुजारी, ठीक है। तो इनके हिसाब से पूछ लिया जाए ये आ, को, मतलब कैसे इस बात का पता चला या फिर इससे स्टेटमेंट वाइज कुछ क्वेश्चन आ जाए, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि उस टाइम पर जो संयुक्त प्रांत था, उस संयुक्त प्रांत के जो प्रचार विभाग था उसने कम्युनिस्टिक लाइक्स एंड डिसलाइक्स एक पर्चा इस नाम से छपवाया जिसमें पंडित नेहरू को साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें पूछा गया है कि समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देशी राज्य, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था। अब ये कौन थे? ये राजेंद्र प्रसाद थे, पंडित नेहरू थे, या फिर भूला भाई देसाई थे, या फिर ये थे सरदार पटेल। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? सही आंसर आएगा ऑप्शन बी, यानी कि पंडित नेहरू। पंडित नेहरू जो थे उस टाइम पर ये चाहते थे कि भाई जो ब्रिटिश शासन है, जो देशी राज्य हैं, ज़मींदारवाद की जो स्थिति चल रही है, जो पूंजीवाद है, इस सबको ख़त्म करना चाहिए। बिना इसके ख़त्म करे देश की तरक्की नहीं हो सकती और आगे जो एक अच्छा समाज जो हम कहें, हिंदुस्तान को एक बनाने वाली बात थी, वो कभी पॉसिबल नहीं हो पाएगी। और नेहरू का जो समाजवाद था ये सोवियत संघ के समाजवाद से प्रभावित था। और उन्होंने, अगर नेहरू की बात करें तो नेहरू ने नवंबर 1927 में सोवियत संघ की विजिट भी करी थी। हो सकता है ये एग्जाम में पूछ लिया जाए कि पंडित नेहरू ने किस सन में सोवियत संघ की विजिट करी, और आपको चार ऑप्शंस दे दें तो आपको पता होना चाहिए नवंबर 1927 में। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन एक जवाहरलाल नेहरू के जीवनीकार हैं। अब ये फ्रैंक मोरेस हैं, डोम मेरेस मोरेस हैं, या फिर ये लुई फिशर हैं, या फिर वेब मिलर। तो सही आंसर हमारा क्या आएगा? सही आंसर आएगा ऑप्शन ए, यानी कि फ्रैंक मोरेस। ये जो हैं पंडित नेहरू के जीवनीकार हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर पूछा गया है साराबंदी आंदोलन जो कि 1922 में हुआ, किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? अब ये चितरंजन दास हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, राजेंद्र प्रसाद हैं, या फिर ये हैं आपके लाला लाजपत राय। तो ये जो पूरा आंदोलन हुआ ये गुजरात के सूरत ज़िले में जो बारदोली जगह थी वहाँ पर ये स्टार्ट हुआ। और बारदोली के जो एक मेडला बंधु थे, इनका नाम भी यहाँ पर याद रखिएगा, मेडला बंधु। ये जो मेडला बंधुओं बंधु थे, इसमें दो लोग थे, एक थे आपके कुंवर जी और एक थे आपके कल्याण जी। इन्हीं को मेडला बंधु बोला जाता है, कल्याण जी और दूसरे थे आपके कुंवर जी। हो सकता है एग्जाम में आपसे इस तरीके से पूछ लिया जाए कि मेडला बंधु इसमें से कौन-कौन है, तो आपको पता होना चाहिए कि कल्याण जी और कुंवर जी इन दोनों को ही मेडला बंधु बोला जाता था। तथा दयाल जी देसाई, इन्होंने किसानों के समर्थन में 1922 में आंदोलन चलाया और बाद में इसका नेतृत्व जो था वो किसने करा, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है। और 1922 में कोई कर नहीं, यही था आपका साराबंदी आंदोलन। साराबंदी आंदोलन का अगर आप संधि विच्छेद कर दो यहाँ पर, तो किसी चीज़ को बंद करने की यहाँ पर बात हो रही है। तो इस आंदोलन का पर्पस ही ये था कि कोई भी कर नहीं दिया जाएगा, कोई भी टैक्स जो है वो नहीं दिया जाएगा, ठीक है। सो एक बार फिर से देख लेते हैं, साराबंदी आंदोलन की बात करें, 1922 में ये आंदोलन हुआ गुजरात के सूरत में जो बारदोली जगह है वहाँ पर, ठीक है। और स्टार्टिंग जो हुई वो उसमें मेडला बंधु और दयालजी देसाई, मेडला बंधु इसमें लीड करा था और दूसरे थे आपके दयालजी देसाई, ठीक है। इन लोगों ने इसको लीड करा था स्टार्टिंग में, बाद में इसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और पर्पस यही था कि किसी भी प्रकार का कोई टैक्स नहीं दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं अब। तो सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि राजनीतिक विद्रोह प्रदर्शन के निम्नलिखित चार रूपों में से कौन सा उस व्यक्ति के नाम पर आधारित है जिसने सर्वप्रथम इसका उपयोग राजनीतिक हथियार के रूप में किया। अब ये बाइकॉट है, घेराव है, बंद है या फिर हड़ताल। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन ए बाइकॉट। अब ये जो बाइकॉट नाम पड़ा ये किसके नाम पर पड़ा, आयरलैंड के थे ये और इनका पूरा नाम था सी सी बाइकॉट, ठीक है। और इनके नाम पर ही बाइकॉट शब्द जो है वो प्रयोग में आने लगा। और सी सी बाइकॉट ने सबसे पहले 1880 में जो लैंड रेवेन्यू था, भू राजस्व था, वो कम ना करने के संबंध में इस विधा का उपयोग करके मतलब इसको एक राजनीतिक हथियार के रूप में इन्होंने इस्तेमाल करा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पूछा गया है भारत सरकार द्वारा 1919 में आईएलओ के वॉशिंगटन सम्मेलन में मजदूरों के प्रतिनिधि के रूप में निम्नलिखित में से किसे भेजा गया था। अब सबसे पहली चीज़ ये कि अगर हम आईएलओ की बात करें तो आईएलओ जो अस्तित्व में आया ये 1919 में आया। इसका जो पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ ये कहाँ पर हुआ, वॉशिंगटन में हुआ, ये पहला सम्मेलन था। इसमें जो प्रतिनिधि के रूप में भेजे गए थे ये एन एम जोशी भेजे गए थे और इनके सलाहकार के रूप में गए थे आपके वी पी वाडिया, ठीक है। ये क्या थे आपके सलाहकार थे इनके। तो ये चीज़ यहाँ पर याद रखनी। तो सही आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। सो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुई थी, ये बिल्कुल सही बात है। किसने इसका, इसकी, इसको स्थापित किया था, वो थे आपके दयानंद सरस्वती, स्वामी दयानंद सरस्वती। अगला है अल हिलाल, इसको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने प्रकाशित किया, ये भी बिल्कुल सही है। कब किया था, 1912 में इसकी स्टार्टिंग हुई थी। इसके बाद लाला लाजपत राय द पीपल समाचार पत्र से संबद्ध नहीं थे, ये एकदम गलत है क्योंकि लाला लाजपत राय ने इसका प्रकाशन किया था, तो ये चीज़ यहाँ पर इनकरेक्ट है। इसके बाद कोलकाता के प्रसिद्ध प्रेसिडेंसी कॉलेज, जिसको पूर्व में हिंदू कॉलेज, इसकी स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी, ये बात बिल्कुल सही है। और इसके लिए राजा राम मोहन राय ने डेविड हेयर की हेल्प ली थी, ठीक है, डेविड हेयर की हेल्प ली थी। और इसको जो इस्टेब्लिश किया गया था ये 1817 1817 में किया गया था। अब यहाँ पर बात ये होती है कि भाई इनमें से कौन सा कथन है जो कि मतलब नीचे कोड दिया हुआ है, कोड देख लेते हैं। इसमें पूछा गया है कि कौन सा है जो कि सही है। अब केवल एक दो सही है, केवल दो तीन सही है, तो तीन वाला तो अभी हमने देखा तीन वाला गलत है, मतलब जो इनकरेक्ट है वो तीन वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा। सो इसी के साथ आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें। Thank you so much.